आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello Students हमारे सामने कोशन है कोशन पूछा हुआ है What is Matching Concept Matching Concept क्या है यह हमसे पूछा हुआ है तो देखिए हम शुरू करते हैं देखिए Matching Concept ना हमारा किस चीज के लिए Important है? Net Profit के लिए तो देखिए यह जो Important है यह बहुत Important है लेकिन किस चीज के लिए Important है? वो है Correct Determination of Net Profit हम सही से निकाल सकें Correct Determination of Net Profit Determination of Net Profit पतला हम सही से निकाल सकें इसलिए हमें Matching Concept की जरुरत होती है अब यह Matching Concept कहता क्या है? वो हम देखते हैं देखिए Matching Concept हम से यह कहता है कि जो हमारी Cost है All Cost All Cost किस से Relating to Revenue Which are Applicable to Revenue of the Period देखिए Which are Applicable All Cost जो क्या है? यहाँ पर हम लिख सकते हैं Which are Applicable Which are Applicable to Revenue of the Period To Revenue of the Period Should Charge यहाँ से हम Change करेंगे यहाँ से हम लिखेंगे Should Charge Should Charge Against Debt Revenue Against Debt Revenue देखिए Matching Concept क्या कहता है? कि हमें क्या करनी होती है? जो Cost होती है जो Revenue उस Period के लिए जहां Profit and Loss बनाती है तो उसमें क्या करते हैं? जो भी Cost बनती है जो Revenue से Related होती है वो हमें कहां से Charge करनी चाहिए? उस Revenue से Charge कर लेनी चाहिए? तो यह हमसे कहना चाहता है Matching Concept कि हमारा क्या होना जाहिए? Net Profit इसी से हमारा क्या निकलेगा? सही निकल पाएगा I hope आप सभी को समझ में आया होगा Thank you Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर होसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 चाहर सूपर झालोड़ पाउट्स